जानो और सीखो के एक नए वीडियो में आपका सुभागत हैप इस वीडियो में हम जानेगे कि इंटराडे Unidos के लिए कौन सी स्टाॉक सेलेक करने चाहिए दोस्तों आप लोग में सिख बना रहा हूं जिसमें हम मैं बताओंगा सबसे पहले तो कि जो आप intraday trading के लिए stock select करते हैं उनकी क्या properties होनी चाहिए वो कैसे stock होनी चाहिए और इसी वीडियो के series में कई वीडियो और मैं लाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा different तरीके जिससे हम stock को select कर सकते है intraday trading के लिए तो सबसे पहला वीडियो आज का जो है यह है कि आप किन stocks को select करने चाहिए उनकी क्या criteria होनी चाहिए जिनको आप intraday trading के लिए select करें दोस्तों बहुत ही important वीडियो है अगर आपको intraday trading करनी है तो आपको पता रहने चाहिए कैसे stocks intraday में moves देते हैं उसके पहले एक standard disclaimer कोई अगर मैं stock का नाम लेता हूं तो वो एक किवल reference purpose है कोई भी investment के पहले आप अपने advisor से जरूर contact करें इस चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो जरूर subscribe कीजे क्योंकि काफी नए वीडियो टेकनिकल और fundamental analysis में मैं लाता रहूंगा जिससे देता है रूज कोई stock मूव देता है तो आकर हम किस stock को इंट्रडे में select करें दोस्तों इंट्रडे के लिए हर stock suitable नहीं होता है nifty में over 4000 stocks listed है तो क्या हम हर stock में इंट्रडे कर सकते हैं इंट्रडे movement की जो dynamics है वो कुछ ही stock satisfy करते हैं और हमें उन्हीं stocks को select करना चाहिए और एक हमें भी stock में movement देखके नहीं हुशना चाहिए बट हमें trade setup करना चाहिए हम जो भी हमें तो पहली बात की इंट्रडे ट्रेडिंग में कोई ना कोई strategy follow करनी चाहिए अगर आप कोई stock बढ़ आया और blindly इसको buy कर देते हैं तो आप gamble कर रहे हैं आप इंट्रडे ट्रेडिंग मे क्या उसमें volume action है क्या उसने range को break किया है क्या वो support से bounce ले रहा है क्या वो resistance पर तो यह सब technical चीजे technical indicators को use करके जो लोग trading करते हैं वो रियल में trading करते हैं बाकी लोग अगर बस randomly कुछ buy कर लेते हैं और wait करते हैं कि हां बढ़ जाए घर जाए तो वो gamble होता है सट्टा होता है और जैसे gamble में कोई probability नहीं रहती हार जीत की बहुत ही random चीज आप अकसर हारते हैं वैसे आप अगर आप ऐसे बिना किसी trade setup के बिना किसी strategy के intraday में stock select करेंगे उसमें trade करेंगे तो आप इसमें भी पैसे lose करेंगे तो दोस्तों इस बात का बहुत ध्यान रखिए तो सबसे प जो इंट्राइम में जब trade हो रहा है तो कितने इसमें buyers और कितने sellers available हैं कह लीजे दोस्तों इसको इस तरह से आप देख सकते हैं कि जैसे कि कोई अगर stock है अगर मान लीजे उसमें volume नहीं है दिन में मतलब कि एक दिन में केवल 5000 शेर उसके कुल मिला के trade हुए तो इसका मतलब इंट्राइम में क्या कमा सकते हैं आप 1000 का अगर आप market order लगा देंगे तो वह बहुत ही ऊपर जाएगा और आपका buy price बहुत आज इसको sell कर सकते है market भी बिना बहुत ज्यादा difference लाग हुए price के क्योंकि आप Tata Motors का एक lot या दो lot sell कर देंगे suppose तो हो सकता है को कभी फायदा भी हो जाए लेकिन आपको जब break even करना पड़े या वो suddenly गिरने लगे और आपका stop loss ट्रिगर हो तो जब आपका market order पर आपको जाएगा तो किसी भी पॉइंट पे डे में जो भी आप stock से लेकरने उसमें बहुत ही हाई number of buyers से sellers होने चाहिए तो जैसे आप bid ask खोलते है नसी पे उस stock का आप खोलते है डीटेल तो उसमें लिखा रहता है bid and ask spread तो उसमें number of orders, number of buyer, number of quantity सब देले रहते हैं वो जादा होना चाहिए तो यह एक important चीज है liquidity stock में बहुत होनी चाहिए दूसरी चीज है volatility क्या होता है volatility मतलब होता है कि उस stock में क्या movement आ रहे है दिन में क्योई दोस्त stock select करते हैं कि जिसमें movement ही नहीं हो रही है मतलब कह लिजे कि वो सुबाद 100 पे कुला और शाम को 101 पे बंद हो गया और वो दिन भर अल्मोस्ट उसी रेंज मेरा 100-101 की बीच में तो वो non-volatile stock हो गया उसमें हमें intraday trading में कुछ मिलेगा नहीं तो share जो होना चाहिए वो volatile होना अब यह भी नहीं होता है कि वो बिल्कुल high volatile हो जैसे कि आप बायो कॉन जब पहले वह 1000 रुपीज के पर था तो high volatile था भी इसको bonus करके उसको लिक्विलिटी बढ़ा दी गई है वो कम वोलाटाइल तो लिक्विटी तक बहुत जादा रहती है तो वोलाटाइल कम रहती है यूजुली ऐसा है और वोलाटाइल में क्या होता है कि दोस्तों कि अगर आप highly volatile share select कर लेंगे तो वह भी दिक्कत है आप बिल्कुल low volatile share share करेंगे तो आपको intraday में moment भी नहीं मिलेगी high volatile select होगे अगर आपसे तो high और low तो दोनों साइड में बहुत जादा swing देगा तो उससे क्या होता है कि यूजिल क्या होता है सबोज आपने 800 रुपय का कोई share करेंगे तो उसमें क्या maximum chances कह रहता है कि आपका stop loss hit करके फिर वापस आजागा तो ऐसे stocks को भी avoid करना चाहिए जो दिन में बहुत जादे swings देते हैं और volatility देते हैं ऐसे में आपका maximum time पे stop loss trigger हो जाएगा आपको end में कुछ नहीं मिलका एक दो बार हो सकता है गें जादा देते लिकिन over the long term आप अब देखेंगे तो यह आपका केवल stop loss maximum time में trigger करेगा आप volatility को measure कैसे करते हैं तो इसके लिए दोस्तों एक average true range करके indicator होता है इसको हम ATR indicator कहते हैं तो इस indicator की help से आप measure कर सकते हैं इसको आप plot कर लिए जो भी आप technical graph यूज कर रहें और इसको देखिए तो आप देखें जैसे ही इसकी value 8 से 10 के ऊपर जाती है उस time पर यह volatile stock में volatility आनी start हो जाए तो ऐसे टेकनिकल में movement दे तीसरा factor होता है तो सो correlation correlation क्या होता है correlation जानना है जरूरी इसलिए है क्योंकि अगर आपको correlation पता है तो आप intraday में stock बहुत easily pick कर सकते हैं correlation मतलब होता है कि कैसे इस stock का relation है किसी भी major sector के index के या nifty के इंडेक्स है या किसी और इंडेक्स है अब कह लिजे अगर bank nifty गिर रहा है तो उसका मतलब है कि उसमें कई stocks हैं bank stocks के 5-10 stocks हैं अगर bank nifty 2.2% गिरा तो क्या सारे stock 2% गिरे कुछ stock हो सकता है 2% से ज्याद stocks है हर stock correlation होता है जिसे हम कहते हैं beta factor तो बीटर रिप्रेजेंट करता है कि वह stock market के movement या index के movement के साथ कैसे move करता है जैसे for example यह SDIL stock है अगर वो nifty डाउन हुआ तो SDIL हमेशा डाउन रहता है nifty अप हुआ तो SDIL अप रहता है तो हाई beta stock हो गया market से correlation उसका ज्यादा है तो आपको यह correlation समझना पड़ेगा है मैं यह नहीं कह रहा हूँ को हाई correlation stock उठाने आपको correlation समझना पड़ेगा क्योंकि एक दि मिलेगी stock select करने में इंट्राडे में तो correlation with major index और stocks move with index यह आपको पता रहना चाहिए और आपको उस index में कौन-कौन से stocks belong करते हैं जैसे BAC healthcare index है उसमें आपको लिपन रहता है Sun Farmer रहता है और विंदो फार्म रहता है different stocks रहते हैं अगर आप देखें कि वह sector डाउन है पूरा तो आपको पता रहें चाहिए और sector गिरेगा तो उसके correlated में जो उसके stocks हैं वह भी गरेंगे तो आप high correlation stocks उस sector से उठाएंगे high beta stocks तो वह आपको अच्छी moves देंगे इसको एक और example कि दूर हम समझ सकते हैं कि मान लिजे की crude oil index है हम देख रहे हैं कि crude oil index गिर रहा है जैसा भी recently गिरा था तो अब हमें पता है कि crude जब भी गिरता है तो aviation sector को हमेशा फायदा मिलता है paint sector को फायदा है क्योंकि crude ये use करते हैं अपने products बनाने में तो ATF के aviation sector के stock उठा सकते हैं तो correlation का भी आपको idea जानना जरूरी है दोस्तों तो ऐसे ही आप वीकनिंग रूपी जो होता है इसका मतलब वो IT sector में काफी increase होता है क्योंकि IT sector में और pharma sector में export होता है mainly तो जो जिस sector में ज्यादे तर export होता है पैसो का प्रोड़क्स का तो अगर रूपी वीकन हुआ तो मतलब जितना रूपी कमजोर हुआ उसको उतना ज्यादा फायदा होगा जैसे 65 रूपी है और कल माल 67 हो गया तो जो एक्सपोर्ट करें उनको 2 रूपी का सीधा फायदा हो गया जो उनके top line और bottom line में add हो जागा तो रूपी पे जो आप ध्यान रखे तो आपको stocks को हमेशा downtrend या uptrend के हिसाब से ही ट्रेट करने चाहिए अगर आपको market में वैसा बनाना है आज के एक्जांपल लेने आज निफ्टी almost 60-70 पॉइंट करेक्ट हुआ लेकिन कई लोग मैंने देखा stocks बस खरीद रहे थे और end में उनके stop loss trigger हो गया जब last में बहुत होता है stock को short क्या होता तो उनको आज फाइदा होता है तो दोस्तों हमें यह पता रहना चाहिए कि stocks जो हम trade कर रहे है वो अगर correlation में है index को और index downtrend में है तो हम उन्हें downtrend में ही रखे हम इने short करेंगे ना कि हम long करेंगे अगर हमें long करना है तो हम wait करेंगे इसे दोस्तों अगर माली चाहिए हम भूल रन में है तो अब कोई stock uptrend में है और हम उसको short कर दे तो हमें वहां भी नुकसान होगा तो हमेशा इंट्र डे में हमें जो इंट्रेंड हो रहा है यह short term जो ट्रेंड है मैं long term trend की नहीं बात करो हम सिस्ट आ टॉकिंग बाद करेंगे 15 दिन के तो पंदरा दिन का जो last 15 days का trend है उसको हम देखके ही अपने को कोई भी trade लेना है और वह एक trend में होना चाहिए आप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड फर एक्जांपल दोस्ता आप यहां देखिए कि इस पॉइंट पे इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक सपोज यह दो दिन का अगर इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ग्राफ रहता है तो यहां पेक sideway trend में आप देख सकते हैं आपको stop loss trigger होगा लेकिन आपको एक बार एक indication मिल लिए कि वहां एक uptrend start हो गया है higher higher low मार रहा है higher high और lower low मार रहा है तो ऐसे एक uptrend अगर आपको establish हो गया उसके बाद आप stock को trade करते हैं तो आपको बहुत chance होता है high chance होता है profit का तो मतलब आपको एक trend के साथ जाना है कि यहा sideways or choppy market में आपको जो stocks कोई trend नहीं दिखा रहा है इनको avoid करना है और ऐसी अगर हम beer face में suppose nifty आज बहुत downtrend मेता शुरू से गिर रहा है तो हम rather than buy करना हमें short side पे रहना चाहिए तो trend को follow कीजिए जैसे आपको trend का sign मिले reversal का आपना की जाए कि आप आज trend reversal हो जाएगा इस उमीद पर आपने short कर दिया आपको एक बार फायदा हो सकता है दो बार फायदा हो सकता है लेगन अगर आपको सालों-दर सालों consistently trade करके profit बनाना है तो आपको trend वाले stocks ही select करने चाहि आपको पता होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि market में high volatility रहेगी और आपका stop loss होगा उस हिसाब से रहेगी आपका stop loss deep रहना चाहिए चाहें वह आप buy side में चाहें short size site में और दोस्तों आपका मतलब की risk भी उस समय high रहना चाहिए तो या तो आप trading मत किजिए उस दि नहीं बैठ रहा है तो आप trade मत कीजिए ऐसे दोस्तों जो stocks में result season होता है तो result season जो आने वाला होता है तो या board meetings होने वाली होती है कई company की तो वह सब dates भी जिन stocks में आप trade करना चाहते हैं वह आपको idea रहना चाहिए तो आप सुबह next day के पहले next trading day के पहले शाम भी थोड़ा research कर लिजे कौन से next day में की की dates हैं किसका result आने वाला है क्या नहीं आने वाला है क्योंकि यह सब दोस्तों होते हैं जिसनके dates जिन पर बहुत high movement हो जाता है result किसी का आया उसके तुरण बाद एक volatility आती है downside या upside में तो उसमें अकसर क्या होते हैं लोग का stop loss trigger हो जाता है वो भले इसे दोस्तों suppose कि स्टॉक का result आने वाला होता है तो वो स्टॉक पांच दिन तक बहुत गिर गया अब उसका next three days में result है तो उसको आपको शॉर्ट कर देंगे तो काफी likely है कि result के expectation में वो थोड़ा bounce back दिखाए और आपका stop loss hit हो जाए तो दोस्तों यह सब key dates भी आपको पता रहना चाहिए कोई भी stock select करने के पहले internet trading में अगर आप liquidity को ध्यान में रखेंगे volatility को ध्यान में रखेंगे trend को ध्यान में रखेंगे और ऐसे stocks को select करेंगे तो आपको फायदा होगा अब इन stocks को select कैसे करना है यह मैं आपको बताऊंगा next video में इस तरह के stock को select करने के कई तर पल्क प्रेखंगे शर्डे कि दूड़िए इससता।